दोस्तों YouTube पर व्यूज़ के लिए हम जान तो कुर्बान दे सकते हैं, लेकिन व्यूज़ का मतलब है वीडियो पर व्यूज़ आना चाहिए। लेकिन हम लोग वीडियो अपलोड करते करते पूरा ताक चुके हैं, लेकिन वीडियो पर व्यूज़ नहीं आ रहा है। क्या आप 2023 में एक सक्सेसफुल यूट्यूबर बन सकते हो? जी हाँ भाई, आप बिल्कुल बन सकते हो। दोस्तों देखिए, ये मेरा पुराना चैनल है, इस चैनल से मेरा थोड़ा बहुत अर्निंग हो रहा है और मैं एक दिन बिल्कुल नया यूट्यूबर था और मुझे बहुत मेहनत करके मेरा ये जो चैनल है मैंने खड़ा किया है। 2023 में YouTube की जो नया पॉलिसीज आया है, जो नया अपडेट आया है, उसी के ऊपर आपको ध्यान देना है और चैनल पर काम करना है। एक नया चैनल खड़ा करने के लिए फर्स्ट टाइम आपके पास कोई नॉलेज नहीं होता है YouTube के रिलेटेड, लेकिन फिर भी आपको क्या करना है, मेहनत करना है। YouTube पर सक्सेस पाने के लिए भाई आपको तीन चीज़ों के ऊपर मेहनत करना होता है। नंबर वन, आपको कंसिस्टेंसी मेंटेन करना होगा। नंबर टू, वीडियो के जो थंबनेल है, थंबनेल पर क्लिक बेट करना आपको चाहिए। बिना क्लिक बेट से आज की डेट में आपकी वीडियो पर कोई क्लिक नहीं करेगा। नंबर थ्री, वीडियो क्वालिटी में अपलोड करना चाहिए। वीडियो की जो क्वालिटी है, क्वालिटी क्या होता है, सबसे पहले आप ये चीज़ समझ लीजिए। क्लिक बेट क्या होता है ये चीज़ आप समझ लीजिए। कंसिस्टेंसी क्या होता है ये चीज़ आप समझ लीजिए। ये तीनों चीज़ जब आप समझ लेंगे उसके बाद आपके वीडियो जब आप अपलोड करेंगे तुरंत व्यूज आना शुरू होगा। सबसे पहले बात करते हैं कि क्वालिटी वीडियो क्या होता है, क्वालिटी किसको कहा जाता है। जैसे कि वीडियो पर आपकी जो वॉइस क्वालिटी है काफ़ी क्लियर होना चाहिए, नंबर वन। नंबर टू, क्वालिटी के अंदर मैं बात कर रहा हूं। नंबर टू, जब आप वीडियो शूट करेंगे वीडियो की क्वालिटी बेटर होना चाहिए। जैसे कि मैं जिस तरह शूट कर रहा हूं उससे और भी बेटर अगर आप शूट कर सकते हो तो आपको और भी ज़्यादा मतलब फ़ायदा मिलेगा। आज की डेट में पॉपुलर वीडियो यानी कि क्वालिटी में वीडियो लोग देखना काफ़ी पसंद करता है। जो नया क्रिएटर्स होता है वीडियो क्लिक करने के बाद लगता है कि ये तो नया क्रिएटर्स है, यह मुझे क्या सिखा पाएंगे, खुद की अंदर नॉलेज नहीं है। तो जब आप क्वालिटी में वीडियो शूट करेंगे, जब आप हाई क्वालिटी में एचडी में वीडियो शूट करेंगे और उसके बाद जब आप अपलोड करेंगे तो ऑडियंस को लगता है कि आपके पास सब कुछ है और आपके पास थोड़ा बहुत नॉलेज है, क्योंकि आप शुरुआत में क्वालिटी में वीडियो अपलोड कर रहे हो, इसलिए लोग आपको सपोर्ट भी करता है और चैनल भी सब्सक्राइब करता है और साथ में आपकी जो वॉच टाइम है वॉच टाइम भी कंप्लीट होता है। सेकंड, सेकंड नंबर क्या है, जैसे कि क्लिक बेट। देखिए काफी लोग क्लिक बेट करते हैं, जो चालाक यूट्यूबर है शुरुआत में क्लिक बेट करना शुरू करता है और इसलिए मतलब जल्द से जल्द YouTube पर सक्सेसफुल तरीके से एक यूट्यूबर बन जाता है। क्लिक बेट क्या होता है, मान लीजिए आप YouTube पर वॉच टाइम कैसे बढ़ाएं इस टॉपिक के ऊपर वीडियो अपलोड करने वाले हैं, तो आपको कैसे क्लिक बेट करना है, आपको एक अचानक वर्ड आपको ढूंढना पड़ेगा। जैसे कि इस वर्ड जैसे आप थंबनेल पर लिखेंगे तो उस वर्ड जब ऑडियंस देखेंगे बिना क्लिक करके ऑडियंस नहीं जा सकता है, क्लिक करना ही पड़ेगा। तो ये चीज होता है क्लिक बेट। नंबर थ्री, ये थ्री नंबर जो ऑप्शन है, ये थ्री नंबर जो पॉइंट है, इसी पॉइंट के ऊपर आपको काफी ध्यान देना होता है, जैसे कि कंसिस्टेंसी मेंटेन। भाई हम लोग एक चीज सोच लेते हैं कि वीडियो आज मैंने अपलोड किया है, कल अपलोड करने की ज़रूरत नहीं है, परसों अपलोड करने की ज़रूरत नहीं है, नेक्स्ट दिन वीडियो अपलोड करेंगे। आज की जो YouTube की जो बाज़ार है, बाज़ार काफ़ी हाई है। मान लीजिए आपने एक वीडियो अपलोड करने वाले हैं, थंबनेल कैसे बनाए और आज आपने मिस कर दिया, तो आपके बदले में और क्रिएटर्स इसी टॉपिक के ऊपर वीडियो अपलोड करेंगे और नेक्स्ट दिन जब आप वीडियो अपलोड करेंगे, मान लीजिए आपकी वीडियो मैं देखने वाला हूं, लेकिन आप वीडियो अपलोड जब करेंगे ना, करने की जो टाइम है, जो कंसिस्टेंसी है, आप उसी टाइम पर वीडियो अपलोड नहीं किए किया है, तो मैंने क्या किया, दूसरा क्रिएटर्स की वीडियो देख लिया, तो नेक्स्ट दिन आपकी जो थंबनेल का जो वीडियो है, वीडियो देखने की मेरा कोई ज़रूरत नहीं है। कंसिस्टेंसी आपको मेंटेन करना बहुत ही ज़रूरी है। इसमें और चीज़ है जानने की, और चीज़ है, जैसे कि अगर आप कंसिस्टेंसी मेंटेन करोगे तो YouTube के जो एल्गोरिदम है, जो सिस्टम काम करता है, सिस्टम को एक पॉजिटिव सिग्नल चला जाता है। मान लीजिए आप डेली शाम सात बजे वीडियो अपलोड करते हो, मैं उदाहरण तौर पर आपको ये मतलब इस चीज़ों से आपको मैं समझाने वाला हूं। मान लीजिए आप ट्यूशन करते हो और जिस टीचर की पास जाके आप ट्यूशन करते हो, आप डेली तीन बजे ट्यूशन के लिए जाते हो, अचानक एक दिन टीचर नहीं मिला है, तो आप क्या करोगे, वापस घर पर आओगे ना। नेक्स्ट दिन फिर ट्यूशन पर गया, टीचर्स को मिला, ट्यूशन आपने किया, उसके बाद फिर नेक्स्ट दिन आपने तीन बजे नहीं गया है, दो बजे चला गया, तो क्या टीचर आपको ट्यूशन कराएंगे? बिल्कुल ही नहीं। तो हर एक चीज़ों की कंसिस्टेंसी मेंटेन करना काफ़ी ज़रूरत है। अगर आप कंसिस्टेंसी मेंटेन नहीं करते हो तो भाई आपकी जगह और क्रिएटर्स आ सकता है। इसलिए आपको जो भी कंसिस्टेंसी आप मेंटेन करोगे शुरुआत में, उसी से आपकी चैनल ग्रो होता है। अगर आप हफ्ता में एक वीडियो अपलोड करते हो तो आपको हफ्ता में एक वीडियो अपलोड करना चाहिए। अगर आप डेली एक वीडियो अपलोड करते हो तो डेली आपको एक वीडियो अपलोड करना चाहिए। अगर आप दो दिन गैप करते हुए एक वीडियो आप अपलोड करते हो तो आपको दो दिन बाद एक वीडियो अपलोड करना चाहिए। इसको कहा जाता है कंसिस्टेंसी। बिना कंसिस्टेंसी मेंटेन करते हुए आपकी चैनल आप कभी ग्रो नहीं कर सकते हो। तो दोस्तों, मैंने जो आइडिया आप लोग को दिया है, इस आइडिया के ऊपर जो भी राय है आप कमेंट करके बताना है। मिलते हैं नेक्स्ट किसी अनदर वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।